Hello friends and welcome back to my channel. तो आज मैं बहुत ही टेस्टी डिश बनाने जा रही हूँ, जो कि है मेथी मटर मलाई। मेथी मटर मलाई रेस्टोरेंट्स में बहुत मिलती है और बहुत पसंद भी करी जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने मेथी ले ली है, इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसे एकदम बारीक कट कर लिया है और इसे एक स्ट्रेनर में रख दिया है, जिससे कि इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा। और यहाँ पर मैंने ली है एक कप हरी मटर, ये एकदम फ्रेश मटर है, आप चाहें तो फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो पहले मैंने यहाँ पर कढ़ाई गरम रख दी है। अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच सरसों का तेल और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। तो तेल अब अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा और दो तेज पत्ता। तो अब इसमें डाल देंगे दो प्याज बारीक चॉप करी हुई और इसे हमें जब तक कुक करना है जब तक इसका कच्चा पन्ना निकल जाए और उसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। तो अब प्याज में हम डाल देंगे दो हरी मिर्ची बारीक चॉप करी हुई। तो प्याज अब गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे लहसुन का पेस्ट और इसमें डाल देंगे टमाटो प्यूरे। तो यहाँ पर मैंने दो टमाटर को जार में ग्राइंड कर लिया था। टमाटर को अच्छे से पकने तक हम इसे कुक कर लेंगे। तो टमाटर अब सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच नमक इसमें डाल रही हूँ और इसमें डाल देंगे चुटकी भर हल्दी। वैसे इस सब्जी में हल्दी डलती नहीं है, बट मैं कलर के लिए हल्दी डाल रही हूँ। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें जब तक भूनेंगे जब तक कि मसाले तेल ना छोड़ दें। तो यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ और अब हम इसे ढककर कुक कर लेंगे ताकि मसाले जल्दी से पक जाएं।
तो आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से पक गए हैं और इसने तेल छोड़ दिया है। टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इस पर डाल देंगे मटर। सर्दी के सीज़न में एकदम फ्रेश और हरी मटर मिलती है और मेथी भी बहुत ही फ्रेश मिलती है, जिससे कि सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो अब मटर को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर कर हम इसे ढककर कुक कर लेंगे, ताकि मटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। आप चाहें तो मटर को सॉफ्ट करने के लिए इसे उबाल भी सकते हैं, बट मैं डायरेक्ट ही इन्हें कुक कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मटर एकदम सॉफ्ट हो गई है। आप चेक भी कर सकते हैं कि मटर सॉफ्ट हुई है कि नहीं, और एकदम अच्छी ग्रेवी बन गई है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे मेथी, जिसे हमने बारीक चॉप कर लिया था। तो आप अपने अकॉर्डिंग मेथी कम या ज़्यादा ले सकते हैं, क्योंकि मेथी जल्दी से श्रिंक हो जाती है। तो मेथी और मटर की क्वांटिटी थोड़ी इक्वल ही लें, जिससे कि सब्जी में आपको मेथी का ज़्यादा फ्लेवर नहीं आएगा। तो अब हम मेथी को भी अच्छे से सॉफ्ट होने तक कुक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेथी भी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच मलाई। तो यहाँ पर मैंने घर की ही मलाई यूज़ करी है। तो मलाई को यहाँ पर मैंने थोड़ा फेंट लिया था ताकि एकदम क्रीमी टेक्सचर इसका हो जाए और आपको मिक्स करने में आसानी होगी, इसमें लम्स नहीं बनेंगे। तो मलाई को सब्जी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच क्रश करी हुई कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए सब्जी को लो फ्लेम पर चलने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, सब्जी बनकर तैयार है और अब हम इस पर डाल देंगे बारीक चॉप करा हुआ हरा धनिया। आप इस सब्जी को गरम-गरम सर्व करें। तो मैंने इसे एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में सर्व किया है। मटर की सब्जी तो आप नॉर्मली खाते होंगे, बट इस तरीके से आप इसे बनाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ये वीडियो शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching our video.